भारत के प्रधानमंत्री narendra modi ने कई बड़े वादों और जुमलों के साथ 8 नवंबर 2016 को घोषणा करके सभी 500 और 1000 रुपए के नोट चलन से बाहर कर दिए थे। एकदम से हुई इस घोषणा के कारण पूरे देश में हलचल सी मच गई थी। लोग अपने ही पैसों को बदलवाने के लिए घंटों घंटों बैंकों की लाइनों में खड़े रहते थे। पूरे देश को modi सरकार ने बैंकों की लाइनों में खड़ा कर दिया था। सरकार व आरबीआई के निर्देशों ने पैसे बदलवाने पर भी एक सीमा तय कर दी थी, जिसकी वजह से लोगों को अच्छी खासी परेशानी का सामना करना पड़ा था। जहां एक नाकामयाब notebandi पर modi सरकार अपनी बड़ाई करती रहती है, वहीं उस notebandi के कारण ग्रामीण इलाकों हो या शहर, हर जगह गरीब लोगों को अपने ही पैसे बदलवाने के लिए ना जाने कितनी ही मार सहनी पड़ी थी। गरीब मैंने इसलिए कहा क्योंकि कोई भी अमीर आदमी घंटों बैंकों की लाइन में लगा नहीं दिखाई दिया। किसी अमीर आदमी ने लाठी नहीं खाई, ना ही किसी अमीर आदमी की जान गई। कोई अमीर आदमी भूखा नहीं सोया और ना ही किसी अमीर आदमी को अपनी नौकरी गंवानी पड़ी। इस notebandi के कारण ना जाने कितने ही गरीब लोगों को अपनी जान से हाथ गंवाना पड़ा था और यह किसी से छुपा नहीं है कि लगातार मीडिया और अखबारों में notebandi के कारण हुई मौतों का लेख छपता रहता था। पर वहीं अब इस मामले पर भारत के प्रधानमंत्री narendra modi के कार्यालय यानी कि PMO ने कहा है कि notebandi के बाद हुई मौतों के बारे में उनके पास कोई सूचना ही नहीं है। प्रधानमंत्री कार्यालय में मुख्य जनसूचना अधिकारी ने केंद्रीय सूचना आयोग के सामने यह दावा किया कि उनके पास ऐसी कोई जानकारी नहीं है कि notebandi के कारण किसी की मौत भी हुई है। PMO इस बात से साफ मुकर गई है कि notebandi में लोगों की मौत भी हुई थी। हालांकि तत्कालीन वित्त मंत्री Arun Jaitly ने राज्यसभा में एक सवाल के जवाब में 18 दिसंबर 2018 को कहा था कि उपलब्ध सूचना के मुताबिक notebandi के दौरान भारतीय स्टेट बैंक के 3 अधिकारी और इसके साथ-साथ एक ग्राहक की भी मौत हो गई थी। रिपोर्ट के मुताबिक notebandi से जुड़ी मौत पर यह पहली बार था जब Arun Jaitly ने खुद यह बयान दिया था कि सच में मौतें हुई है। notebandi के कारण बैंकों के सामने लंबी-लंबी कतारों में लगने और अलग-अलग कठिनाइयों का सामना करने से कई लोगों को मौत के घाट उतरना पड़ा था। लगातार मीडिया में यह खबरें आती रहती थी।
दायर की गई आरटीआई में जब सरकार से यह सवाल पूछा गया कि notebandi के बाद कितने लोगों की मौत हुई है और उसकी एक सूची हमें दी जाए, इसके लिए प्रधानमंत्री कार्यालय से निर्धारित 30 दिनों के अंदर जवाब ही नहीं मिला। PMO ने सीधे तौर पर notebandi के दौरान हुई मौतों की जानकारी देने से साफ इनकार कर दिया है।
National Dastak को देखने वालों से अपील है कि वह National Dastak के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें। National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।